नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ajay pratapsinghtomar और आप देख रहे हैं आईना भारत का। पहेलियों की पाठशाला में एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूं और मेरे साथ जुड़ गए हैं
वेदपाल सिंह कश्यप।
वेदपाल सिंह कश्यप भैया जुड़ गए हैं हमारे साथ और इनके साथ एक प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम हम जबरदस्त खेलने वाले हैं। बने रहिए पूरे वीडियो पर और पूरा वीडियो देख करके जाइएगा। तो आप तैयार हैं?
हाँ भाई तैयार है।
देखो <laughs> वेदपाल भैया, थोड़ा सा मनोरंजनात्मक आज हमारी प्रश्नोत्तरी है। आपको ये बताना है कि पति और पत्नी ये एक बहुत बड़ा रिश्ता होता है, समाज का होता है।
हाँ, हाँ, बहुत बड़ा रिश्ता। हाँ।
आप मुझे ये बता सकते हो कि पत्नी हमेशा पति का क्या चाटती रहती है?
दिमाग चाटती रहती है यार हर वक्त यार, के के करती रहती है और क्या चाटेगी पत्नी।
हैं?
<laughs> हाँ,
वेदपाल भैया, मैंने पूछा कि पत्नी पति का क्या चाटती रहती है?
पत्नी पति का दिमाग चाटेगी और क्या चाटेगी यार। <laughs>
भैया ताली मार दो, ताली यार। भाई वेदपाल भैया, इतना दिमाग कहाँ से लाते हो आप, हैं? इतनी जबरदस्त आंसर, बहुत गुड गुड गुड, जबरदस्त। मैंने पूछा कि पत्नी पति का क्या चाटती रहती है, तो कुछ लोग इसका गलत अर्थ भी निकाल लेते हैं वेदपाल भैया, लेकिन हमेशा सोच जो है बढ़िया और सकारात्मक रखनी चाहिए।
गलत बिल्कुल निकाल दे मगर गलत अर्थ नहीं है, बढ़िया होनी चाहिए। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा ठीक, चलिए दूसरा प्रश्न है मेरा आपसे। देखो आज आपसे बहुत जबरदस्त वाले प्रश्न पूछने वाले हैं। एक दुकानदार था, बात को मेरे ध्यान से सुनना।
हाँ हाँ
एक दुकानदार था और वह कोई चीज बेच रहा था।
हाँ
उसने ग्राहक से कहा कि 100 रुपए में ले लो, 100 रुपए में ले लो और जिंदगी भर तुम और तुम्हारा परिवार बैठकर खाएगा।
हाँ।
तो आप बता सकते हो कि वो जो दुकानदार था वो क्या बेच रहा था?
100 रुपए में ले लो, जिंदगी भर बैठ के खाएगा तुम और तुम्हारा परिवार।
तुम खाओगे और तुम्हारा पूरा परिवार खाएगा और जिंदगी भर खाएगा, और मात्र 100 रुपया आया।
मात्र 100 रुपए में।
ऐसी कौन सी चीज थी
ओ यार चटाई होगी और क्या होगा यार, उसी पे बैठ के खा सकते हो यार, पूरा परिवार।
यार? भाई इतना दिमाग कहाँ? वेदपाल भैया ये बताओ, क्या पहले से आपने पढ़ रखी थी क्या ये सब चीजें?
नहीं भाई यार, जो है पहेलियां देखते भी रहते हैं और पढ़ नहीं रखी साला। प्रश्न जो आता है तो उसका उत्तर दिमाग माइंड जो है दौड़ाते हैं तो साला कोई कोई आ जाता है, कोई नहीं आता है।
आ जाता है। तो दोस्तों देखो भैया, ये वेदपाल भैया जो हैं जबरदस्त पहेलियों के, ये भैया अच्छी खासी पहेलियां जानते हैं और इसीलिए आज हम इनके साथ खेलने भी आए हैं। कुछ हमने ऐसी भी इनसे पहेलियां पूछ ली हैं जो शायद आपको गंदी लगे, परंतु उनका जो है उत्तर हमेशा सही होता है। मेरी किसी भी पहेली का कभी कभी डबल मीनिंग पहेलियां मैं पूछ लेता हूं। तो एक दो प्रश्नों के उत्तर मुझे मिल गए हैं और आप इनाम के हकदार हो भी। आपको बताना है कि एक रस्सी है, मान लीजिए एक रस्सी है, ठीक, उस रस्सी को जब आप एक बार काट देते हो बीच से तो उसके दो टुकड़े हो जाते हैं।
हाँ, दो टुकड़े हो जाते हैं।
अगर उस रस्सी को चार टुकड़ों में काटा जाए, चार बार काट दिया जाए, तो उसके कितने टुकड़े होंगे?
एक रस्सी को काट दिया, उसके दो टुकड़े हो गए।
और उसे चार टुकड़े किए, उसके चार चार जगह से काटा उसे, तो कितने टुकड़े होंगे रस्सी के? दिमाग लगाओ भाई, आ गया, इधर आओ प्लीज, इधर आ जाओ, आ जाओ।
चार।
नहीं आपने कितना बताया, कितना बताया,
8
इधर आ जाओ, इधर आ
कितना बताया?
8 8 टुकड़े 8
आप इधर आइए, इधर आइए, वीडियो में आइए।
इधर आ जाओ, वीडियो में आओ सामने।
कैसे कैसे होंगे आठ बताओ, कैसे होंगे?
हैं? 4 जगह जब काटे तो 8 टुकड़े हो नहीं जाएंगे।
चार जगह काटी तो सही तो बोल रहे वो, आठ टुकड़े हो जाएंगे यार।
वेदपाल भैया दिमाग लगाओ, आठ टुकड़े नहीं होंगे, आंसर गलत है।
हाँ, एक रस्सी को बीच में से काट दिया, उसके दो टुकड़े हो गए।
मान लीजिए एक रस्सी को जब एक जगह से काटेंगे तो उसके दो टुकड़े हो जाते हैं, ऐसे ही एक रस्सी को चार जगह से काटेंगे तो कितने टुकड़े होंगे?
हाँ, दो टुकड़े।
बताओ दुकानदार, दुकानदार बताओ, दुकानदार बताओ।
पूछो भाई।
हमने कहा कि एक रस्सी को एक जगह से काटा तो उसके दो टुकड़े हो गए, अगर एक रस्सी को चार जगह से काटा तो कितने टुकड़े होंगे?
एक रस्सी चार जगह से काटे तो उसके चार ही टुकड़े होंगे।
सही,
एक रस्सी चार जगह से काटे तो उसके चार टुकड़े होंगे।
चार टुकड़े होंगे। दिमाग नहीं लगा रहे हो अभी आप भी, नहीं लगाया आपने, दिमाग नहीं लगाया ना वेदपाल भैया दिमाग लगा रहे, बताओ दोस्तों।
नहीं, चार।
अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में जाकर के टाइप करके मुझे बताइए कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। एक रस्सी को एक बार काटने पर दो टुकड़े, चार बार काटने पर उसे कितने टुकड़े हो जाएंगे? ठीक है वेदपाल भैया, ये प्रश्न आपका चला गया, अब इसका उत्तर भाई अभी गलत है और लास्ट में मैं आपको बता करके भी जाऊंगा इसका उत्तर क्या है। ठीक है, मैंने अपनी ऑडियंस से पूछ लिया है, ऑडियंस मुझे बताएगी।
Okay okay okay
ओके, चलिए एक प्रश्न मेरा और बचा हुआ है और आपको बताना है।
ओके ओके.
देखो भाई हंसना नहीं है मेरी प्रश्न।
नहीं नहीं नहीं, हंसेंगे क्यों यार।
<laughs> आप ये बताओ, वो कौन है, वो कौन है जो आधी रात को आती है और आधी रात को ही चली जाती है?
हाँ, आधी रात को आती है।
दिमाग लगाना, हमें पता है, बता ले आप दिमागी आदमी हो।
आधी रात को आती है और आधी रात में चली जाती है।
हाँ
आधी रात को आती है, आधी रात में चली जाती है, तो यार ऐसी कौन सी चीज है?
लगा।
तारीख हो सकती है यार।
<laughs>
<laughs> तारीख आधी रात में आएगी, आधी रात में चली जाएगी।
बहुत जबरदस्त आंसर, और आपने मेरी इस क्विज को जीत लिया है, इस प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम को आपने जीत लिया है और आपका बहुत धन्यवाद। आप इतना दिमाग लगाए हो और मुझे जानकारी मिली कि आप पहेलियां बहुत खेलते हो, इसलिए मैं आज ऐसी पहेलियां लेकर के पहुंचा आपके पास कि आप जो है मेरी पहेलियों का उत्तर ना बता पाए, परंतु फिर भी आपने बता दिया। तो दोस्तों दिमाग को गंदा ना करें, पॉजिटिव सोचें और कोई भी प्रश्न कभी भी गंदा नहीं होता है। और इस खुशी में मैं भाई वेदपाल भैया को एक छोटा सा गिफ्ट भेंट करके जाता हूं। एक सबसे बड़ा हथियार जो मैं इन्हें भेंट कर रहा हूं। अच्छा वेदपाल भैया, कैसा लग रहा है आपको,
Thank you भाई वेरी मच गिफ्ट दान करने, बहुत बढ़िया लग रहा है भाई।
कैसा लगता है? अच्छा, आपको देखो गिफ्ट की कोई कीमत नहीं होती, कीमत ये होती है आपकी बुद्धिमानी की।
कि बहुत गिफ्ट तो भाई गिफ्ट होता है, 1 रुपए का गिफ्ट बहुत है, गिफ्ट तो गिफ्ट है भाई।
गिफ्ट हो गया। तो दोस्तों आज का ये गिफ्ट भाई जीता है वेदपाल भैया ने, और अकेले ही आज इन्होंने क्विज खेली है हमारे साथ। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन आंसर रहे हैं। कैसा आपको मेरा ये प्रोग्राम लगता है कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताना, और ऐसे ही मज़ेदार प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।